अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, आज हम लेकर आए हैं आप सबके साथ शेयर करने के लिए चिल्ली प्रोन की रेसिपी, जिसको बनाना बहुत आसान है और बहुत ही यमी लगता है। कैसे आसानी से बना सकते हैं, चलिए शुरू करते हैं। हम इस तरीके से प्रोन ले लिए हैं, इसका कवर निकाल दिए हैं, धोकर अच्छे से ले लिए हैं। एक चम्मच नमक डाल रहे हैं, एक के जी प्रोन है। हाफ़ चम्मच हल्दी डाले और उसको मिक्स करके रख दिए। यहाँ पर अदरक लहसुन का पेस्ट एक चम्मच लिए हैं, यानी one table spoon chilli powder one teaspoon, जीरा पाउडर वन टीस्पून और काली मिर्ची पाउडर वन टीस्पून और एक अंडा लेना है। और यहाँ पर चावल का आटा दो चम्मच ले रही हूँ और कॉर्नफ्लोर दो चम्मच ले रही हूँ। इससे क्रिस्पी हो सकता है और इससे मैग्नेट भी अच्छा हो जाएगा, मतलब कोटिंग अच्छा होगा, इसीलिए हम यहाँ पर मतलब कॉर्नफ्लोर यूज़ किए हैं। और यहाँ पर थोड़ा सा कलर डाल रही हैं, आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। फूड कलर डाल दीजिएगा और उसको मिक्स करके ढक कर फ्रिज में रख दीजिएगा। आपके पास टाइम है तो घंटा दो घंटे के लिए रख दीजिए या फिर दूसरे दिन भी बना सकते हैं। यहाँ पर एक घंटा रखने के बाद हम इस तरीके से तेल गरम कर लिए और एक एक प्रोन डालकर फ्राई कर लेते हैं। ये क्रिस्पी प्रोन पकोड़ा भी ये यूज़ कर सकते हैं, मतलब सर्व कर सकते हैं। ये बहुत मज़े का लगता है। पकोड़ा तैयार है। अब हम चिली प्रोन बनाएंगे। तो यहाँ पर तेल थोड़ा सा गरम कर लेना है। यहाँ पर ग्रेट करके ले ली हूँ लहसुन, अदरक, मिर्ची और कैप्सिकम कट करके ले ली हूँ, प्याज कट करके ले ली हूँ। सबसे पहले यहाँ पर लहसुन ग्रेट किया हुआ डाल देना है, अदरक ग्रेट किया हुआ डाल देना है और मिर्ची ग्रेट किया हुआ डाल रही हूँ और थोड़ा सा स्लाइस में भी कट करके डाल रही हूँ। आपको जितना तीखा चाहिए आप अपने हिसाब से डाल दीजिएगा। शिमला मिर्च और प्याज डाल दीजिएगा। और हम यहाँ पर कड़ी पत्ता डाले हैं, आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। और थोड़ा सा नमक डाले और इसको मिक्स कर लिए। एक मिनट पका लेने के बाद यहाँ पर टमाटो केचप डाल दिए दो से तीन चम्मच और सोया सॉस एक चम्मच, सिरका एक चम्मच, दो चम्मच यहाँ पर चिल्ली सॉस डाले हैं और उसको मिक्स कर लिए हैं। और यहाँ पर प्रोन जो फ्राई करके रखे थे वो डाल दिए और उसको मिक्स कर लेना है। यहाँ पर देख सकते हैं और इसको ढक कर दो मिनट के लिए पका लेना है। इस तरीके से देख सकते हैं कैप्सिकम और प्याज थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक। गैस का फ्लेम लो करके दो मिनट तक पका लिए। इस तरीके से चिल्ली प्रोन यमी यमी तैयार है। बहुत ही मज़े का लगता है, आप चाहें तो ट्राई कर सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ चाहें तो शेयर कर सकते हैं, इसका फ़ायदा और लोग भी उठा सकें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। फिर ऐसे ही मज़ेदार और आसान रेसिपीज़ लाऊंगी इंशाअल्लाह। Thank you.